Welcome to the channel. Subscribe, tap the bell icon and remember to like, share and comment.
नमस्ते, आप सभी का स्वागत है। इस बार हम एक और स्वादिष्ट और झटपट recipe corn silk soup के साथ वापस आए हैं। यह खाद्य प्रकार हमारे चैनल की खोज है। दुनिया में पहली बार इस नए खाद्य प्रकार को आपके सामने प्रस्तुत करते हुए हमें बेहद खुशी हो रही है। मानवता के शाश्वत विकास में हमारा इस तरह योगदान सदैव चलता रहे, ऐसा सदिच्छा बल हमें आप सबसे निरंतर मिलता रहे, यही विनंती है। हमारा चैनल खाद्यान्न नवाचारों का परिचय देता है, जो नए खाद्य संसाधनों की सूची में योगदान देते हैं। हम दिलचस्प व्यंजनों के द्वारा आपको उन खाद्य भागों का उपयोग करने के बारे में बताते हैं, जो आम तौर पर बेकार चले जाते हैं। यहाँ हम मक्के के रेशम से सूप बनाने जा रहे हैं। यह आपको मक्के का रेशम, जो आम तौर पर बेकार चला जाता है, उसका उपयोग करने में सक्षम बनाएगा और आप हमेशा की तरह मक्के का उपयोग भी कर ही सकते हैं। अपने स्वाद कलियों को खुशी देने के अलावा यह रेसिपी आपको भोजन बचाने और शून्य भुखमरी के लक्ष्य को हासिल करने में योगदान देने की संतुष्टि भी देगी। आप कल्पना कर ही सकते हैं कि यदि हर कोई इस स्वादिष्ट व्यंजन को बनाना शुरू कर देता है तो मानव जाति के हित में होने वाले भोजन की बचत पर कितना भारी प्रभाव पड़ेगा। यह प्रभाव मकई के कुल विश्व उत्पादन के आनुपातिक होगा, जो आप देख ही सकते हैं। देखिए, ये कितना विशाल अंक है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। मक्के के रेशम का सूप बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए वो है चार मक्कों का रेशम यानी corn silk, पानी पाव लीटर, सब्जी मसाला स्वादानुसार, काला नमक स्वादानुसार, सूखी आम पाउडर या आमचूर स्वादानुसार, चीनी स्वादानुसार, हींग स्वादानुसार और तेल दो छोटे चम्मच। तो चलिए अब हम ये मक्के के रेशम का सूप बनाने की प्रक्रिया जान लेते हैं। सबसे पहले एक ताज़ा मक्का लें।
उस मक्के के छिलके निकाल लें। अब उसमें आपको मक्के का रेशम, जो कि सुनहरे धागों जैसा दिखता है, वह दिखाई देगा। हमें अपना सूप बनाने के लिए इसी corn silk यानी मक्के के रेशम की ज़रूरत है। इसका सिर्फ साफ सुथरा हिस्सा हमें चाहिए। मक्के को तो हमेशा की तरह खाया जा ही सकता है। आगे जाने से पहले आपको बता दें कि वीडियो के अंत में एक बोनस टिप है, इसलिए कृपया वीडियो अंत तक देखें। जो मक्के का रेशम हमने अलग से इकट्ठा करके रखा था, उसके छोटे-छोटे टुकड़े काट लें। अब एक मिक्सर का जार ले लें, जिसे हम सूप बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। उस मिक्सर के जार में थोड़ा सा पानी डालकर मक्के का रेशम पीस लें। पीसने के बाद पानी का रंग बदलकर सुनहरा पीला होना चाहिए। दो से तीन बार पीस ले, जिससे कि मक्के के रेशम का पूरा सार पानी में आ जाएगा। अब एक छलनी ले और इस पीसे हुए मिश्रण को छान ले। छाने हुए पतले सूप का हमें उपयोग करना है। जो रेशेदार पदार्थ छलनी में बचता है, उससे पूरा सार निकल चुका है, इसलिए उसका हमें अब उपयोग नहीं है। अब हमें जो पतला सूप मिला है, उसमें सब्जी मसाला स्वादानुसार डालें। सब्जी मसाले से सूप को मसालेदार स्वाद प्राप्त होगा, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब सूप में काला नमक और सूखा आम पाउडर, जिसे आमचूर भी कहा जाता है, स्वादानुसार डालें। आमचूर सूप को एक अच्छा सा खट्टा स्वाद प्रदान करेगा। इसी के साथ साथ हींग और चीनी को थोड़ी मात्रा में डालें। इसके बाद इसमें धनिया के पत्ते छोटे-छोटे काट कर डालें। अब इस सूप में दो छोटे चम्मच तेल डालें और सूप को अच्छी तरह मिलाएं। अब इस सूप को गर्म करना शुरू करें। यह बात ध्यान से याद रखें कि बताई गई सभी सामग्री मिलाने के बाद ही पतीले को गैस पर चढ़ाकर सूप गर्म करना चालू करें, उससे पहले नहीं। सूप को कुछ मिनट के लिए उबलने दें। जैसे ही आप एक अच्छी सुगंध महसूस करते हैं, गैस बंद कर दें। पतीले को पाँच मिनट के लिए ढक्कन से ढक दें ताकि जायके और सुगंध सूप में अवशोषित हो जाए।
अब हमारा स्वादिष्ट गरम मक्के के रेशम का सूप परोसने के लिए तैयार है। इसे गर्मा-गर्म पिए और आनंद उठाए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत में जिस बोनस टिप के बारे में हमने आपको बताया था वो सुनते हैं। मक्के से मक्के के दानों को खुरचने के बाद बचे हुए हिस्से को छोटे टुकड़ों में काट लें। फिर उन टुकड़ों को पानी में उबाल लें। इससे उनका सार पानी में समाहित हो जाएगा। कटे हुए टुकड़ों को छान कर निकाल दें। पानी को ठंडा होने दें। अब इस पानी का इस्तेमाल मक्के के रेशम को पीसने के लिए कर सकते हैं।